हेलो दोस्तों, नमस्कार, आज आप लोग को बताएंगे क्लास तिंथ मैत भारती भूब, जो सकेंड चेप्टर हैं बहुपत, चेप्टर सकेंड हैं बहुपत, ठीक हैं, अगर आप लोग चैनल पढ़ना हैं तो चैनल को संस्काइब कर लिजें, काई कि जो वीडियो हैं थोड़ा सा पिछले बढ़ा भी जान लेते हैं बहुपत, क्लास 9 में जो पढ़े हैं थोड़ा सा देख लेते हैं, आप लोगको याद आजाएं और क्लास 3 में भी इसमें बहुपत में क्या क्या चीज सभर सारा इस वीडियो में आप लोग को बताएंगे, अगर चैनल पर यहां यहां आया है तो चोनध को सब्सक्राइब कर लिए करते हैं चले वीडियो कोивает करते हैं तो देखिए सफए पहले हैं यहां पर हम सब जान लेते हैं भवतत्र यह होता है यह गता है यह अच्धा बाउपद क्या है तो पहुत का सिंपल सा प्टिभाशा है लिखे कि वह ऐसा विजिये व्जक वैसा विजये वेण जिसके चर घात धनात्मक हो बवपत कलाता है उपने इसको समझेए का द्यान से बवपत कलाता है आप देखिए इसमें एक चीज्ज आया है चार噢 यहां पड़ाया है क्यों हो हो आज दीक पहले सब्सक्राइब थोड़ा सा समाज लेते हैं तो दिदिको कि जुग संख्या होता है अज़ चर के बारे में पहले समझ लेते हैं तो दीखें चर के मतला होता है आईसल संख्या जिसका मान बार-बार बदल जाये जैसे में एक्जामपल के लिए अगर 2x लिख दें जान तो ये वाई लिखते हैं या चर का मान बार-बार बदलते हैं यहां लिखें अगर 2 तो इन 2 में थी तो तिन दूना कितना हो जाएंगे अगर यहां पर 6 रख देंगे तो दूना देंगे एक्स लिखेंगे जो इसका मान है बदलते जाएगा ये चलते ही चर संख्या का मान क्या होता है बदलते रहता है और इसमें एक जांपाल ले सकते हैं जैसे जैर भी हो गया A-b-c-d-key कोई भी लेटर ले सकते हैं ठीक है आँ देखें आ अचर संख्या आई-साम संख्या ही जिसका धने मान नहीं बद ले जैसे कि जतना भी प्रकृष संख्या होटा है एक से लेकर पूरा जतना दख होता है जीरो ले ले, एक ले ले, सब, प्राकिर संख्या जतना भी होता है, सरा, जीरो हो गया, एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पांच हो गया, छो हो गया, डो, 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 अनंतर, ठीक है, इस सब का जो संख्या लिखे हैं, एक हो गया, दो हो गया, तीन हो ग नहीं न बदलता है यह चलते है यह संक्या को खूंगे अचर संक्या जिसका मान कभी नहीं वाल्य क किबी News सकते अपर नहीं बदलता है और ऐषरह संक्या का मान बदल जाता है कि ये इतना आप लोग को पूरा थासा के लिए रहें। कि लिए चलते हैं, कि अब देखे यहाँ पर यह वैसे बने जिसका चर का घृत घनात्मक हो बहुपत कर रहाता है जंक और रिनात्मक आप लोग जानते हैं वैसा संख्या जो जिसमें प्लस बला हो उसको धनात्मक बला जाता है वेसा संक्या जो इसमें लेते हैं इसमें लेते हैं माइनस सञ्क्या है ओप बिनात्मक संख्या है कि अगया अच्छा से फाता है कोई धिकत नहीं है इसमें जो चर्का घ्राट धनात्मक हो अभी यहापर देखे घात चर्का घात धनात्मक हो कि इसे की फॉर एक्स एस्क्वाइड लिख लिए यह वाला जो घाब दिखाई दे रहा है यह धनात्मा खुना चाहिए अगर यहां पर ऐसे लिख दिए फॉर एक्स माइनस में टू यह वाला जो है यह बहुपद नहीं होगा ठीक है अगर इसे फॉर है नीक्ते है वई के पा वल माइनस ए इस तरह से लीक्टी एक है किया वह वह बहुपद होने के लिए जो घात होगा कैसा थर्णात्माट होगा तो अब अल्गोपद नहीं होता है छिम्रेटी गुंदा से अगे चलते हैं आ कि तो चाहिए टेखिए आपर देखिये एक से टीव पाद है एक से पावर कुछ नहीं तक ही यह पर का वान है वन का धनात्मक में पलस में ठीक है थी बहुपद उसके माद एक स्प्लस 2 एक प्लस 2 इसमें भी पावर वन है ठीक है पलस में और यह वो एक से स्क्वाइड ेक्सप्लस म्यें वाल इससे किया है वहफद है कि बाफ़ध को दो अधायरव पर बाता गया सीख इसे पहलए असर गात इस बहता है तो पहले आंशर जैसे हैं लिए पहले लुका चे mutual के अधायरद कंज्ट इक पदी बहुपत क्या होता है? इक पद्य बहुपत कहते हैं, मतलब जिसमें ए ऊपद वहाले बहुपत को एक पद्वाले बहुपत कहा जा dependency आप लोग को अच्छा से इसका प्रिभास है, इसमें याद करने का कोई भी दिकत पवे नहीं करेंगा, काई कि आप लोग को समझ में आ जाएगा एक एक बात आप लोग को असपर सुख से समझ में आ रहा हो अगर कोई भी दिक्कात है तो आप लोग कोमेंट में जरूर फूशिएगा ठीक है अब देखिए जैसे हम एक्जामपल महीं आपर देखिए यह वो पद है है इसको बोला इसक्वाइड फाइज वाई के पावर ठीरी इससद क्या है एक बावपद है कोई भी डाउट इसमें नहीं है कोई भी तिक्कत नहीं होगा इसमें चलिए अब आगे चलते हैं हुआ है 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 ऐगा दूसरका देखिए सब्सक्राइब दूश्वावज बहुपद उपन कियों इसमें गवहुपद ओक्ए उपन है यहाँ पर देखिए इक स्क्वाय प्लस में कि यहां पर देखिए एक से स्काय माइनस में फ्रोड क्या उपद है दो अब लोग को यह बात समझ में आ गया होगा कोई भी डाउट नहीं चलिए आप तिसर का त्री पद्दी बहुपद ऐसा बहुपद को करते हैं जैसमें तीन पद वाले बहुपद को त्री पद्दी ऑपद को त्रीपद्दी बहुपद करेंगे लेखे मैं यहां ग्यांपल में दिख लीजे एक स्कायर प्लस में एक अब फिर फिर प्लस में गुआन थेक है अप चलिए इसके नेक्स्त बाख पर चलते तो देखिए यह पर घताइंग के अधार पर मिफाँ प्रकार कि होते हैं। जाने 151 फूर मिफोपत्थ हृ दूसरका 6 10 सरका 3 वाववपत्थ थीक है अब देखिए यहांपब बारि वारि से सब को समझते हैं। एक घातिये या रैखिक बहुपत एक घात वाले बहुपत को एक घातिये या रैखिक बहुपत कहा जाता है अगर जिसमें घातों की संख्या एव हो रहे है उसको रैखिक बहुपत बोला जाएगा जैगा जैसे कि घात के संख्या एव हो एक से प्लस में डूर है ह मिद्णा पod के अगए अगे दिख्ये इसका प्यंपा कु इसका बियापा क्रुफच मतलब क्या होता है गों इस यह आक cricket गाओ पूर सब्सक्राइम डिक्षों साड़ है कि एकि ज्रहिए वामपत कर दिखा ये एक से प्लास में भी ती समझ जाइएगा कि रखी कुछ सब्सक्रात में यहाँ पर एक स्प्लस वेड़ी इस तरह से लिखा अगर इस ता से लिखा हुआ है तो समझ जाएगा रहे ठीक या एक घातिय वह पाद होगा ठीक है कि अब आगे चलते हैं अब यहां पर देखें जहां ए नौट जीरो मतलब एक बुरावर में कभी जीरो नहीं होगा मतलब एक मान नौट जीरो होगा मौझ एक मान जीरो नहीं जैसे की औगर हम समाल उते हैं पांच एक जगह पर यहां पर पांच रखले चो राखले साथ राखंडे दस रॉब जाद अगर मान लीजह जाएं यहां पर एक जिजागे पर जीरो नहीं हो तो इसमें mieć यहां पर भी देखिए गातों की संख्या 1 है यहां पर भी देखिए इसमें भी 1 है और यहां पर भी देखिए यह इसमें भी 1 है और यहां पर भी देखिए यह इसमें भी घातों की संख्या केतना है दो घातों वाले को दुई घातिये बहुपत कहा जाता जिसमें घातों की संख्या के वो हो मात्र दो घात के संख्या उपरवला में के वो था ए वो था और इसमें दुई घातिये में के वो घातों के संख्या दो वो होगा और इसमें भी देखें यहां पर जहां ए ए नोट जी कभी भी नहीं होगा एक के बरός में जिर नहीं होगा एक के जगह पर कोई ना कोई मानी होगा यह हो दो हो थीन हो चार oh 5 6 6 5 कोई भी संख्या होगा जिरो के छोड़ के encard इसका इसमिदय की इसमें भी इसका वी निक में ब्यापक होता है थीक है तो व्यापा गुरूप आप लोग लिख लीजगा देखें यहां पर लिख दे रहा है इसमें इसका जो व्यापा गुरूप होगा होगा A x square plus में B x plus में C ठीक है व्यापा गुरूप यहां पर इस तरह से ही होगा ठीक है A x square plus में B x plus में C अगर इस तरह से लिखा वाराएगा कोई वी बॉपत कोई वी बहुपत कोई Wh वी व इसाए में यहाँ पर इक्धाम्पल लिखे हैं इसमें घातों की संख्याँ दो होगा तेकि हो मैं इस आपने संक्या है कि यहां पर देखे जैसे में इसमें देखे संख्या और इसमें ऊक्ते कि संख्या डूफ 2005 है चाहे वह एक पद्दी आप दुई फद्दी मेरे निसमें देखना है घात ओकी संख्यां चलिए आप आगे चलते हैं कि कोई भी डाउट आप लोग कॉमेंट करके के जो पुछ जिसमें घातों की संक्या क्या हो, तीन वो हो, जिसका ब्याफक रूफ हो, जिसका ब्याफक रूफ यहाँ पर लिखते रहें, A, X के पावर 3, पलस में, B, X स्क्वार, फिर पलस में, B, C, X, फिर पलस में, D, इस तरह से रहें, इस तरह से, यहाँ पर इसमें घातों के संख्या कितना है, थिरी है, इस तरह से व्याफक रूफ इस तरह से होता है, ठीक है, तो व्याफक रूफ में घातों के संख्या यहाँ पर थिरी है, सबसे बारा, अगर सबसे बारा अगर थिरी है, तो समाझ जाएगा कि तिरी घाती व और उपर में दो डूपर में एक इंद जिसके एक पड़ी रहे किया एक खाले यह अब यहां पर देखें तुरिगातिए हो जाहिए जिसके एक्जामपर में धाकना संख्या एक्स के पावर थीरी है, जैसे एक्स के पावर थीरी लिख दिए, तीरी कुन कहलाईगा, तीरी घातिये बहुपद ही कहलाईगा, जैसे यहाँ पर य के पावर थीरी लिख दिए, तीरी कहलाईगा, अगला इजांपर में यहाँ पर घात के संक्या कितना थीरी है, और इसमें तो देखे दोस्तों यहां पर चौथा है सुन्य घातिय बहुपाद वह ऐसा बहुपाद जिसके चर का घात सुन्य हो उसको सुन्य घाती बहुपाद कहा जाता है जहीं घ्यांपटल देखे यहां पर क्या है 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 कि टू के कोई भी घात है यहां पर घात मेंज देंक और किजारो प्रिक गथलिए हैं चार गयातों के संकेए क्या है जीरो है जो जीरो हो इसमें अगर पुछ देगा टू के घात क्या होगा पूशन में पुछ देगा टू के घात क्या होगा जीरो होगा फोर्ड के घात क्या होगा जीरो होगा फोर्ड के घात क्या होगा जीरो फाइट क्या तो जीरो ठीक है इसमें घात जितना भी है एक नमर्या और पूश लेता हैसे शलत है आप लोग सिसको धियार में रखिताँ Aufg dispatch का अधिकता माने क्या होता है ट्री होता है कि इंज से ःष्ट यह सब लिखते हैं इसे फोर एकस के पावर डिपलस में और स्क्वायर पक्लस में फॉर एक्स प्लस में इस तरह से वहाद दिया होरा ठीक है इसमें घात के संख्या सबसे अदिकतम अदिकतम हाद को ओ थे । ठीकMAN ए तब तरी सबसे जादा अधिकतम मानि अधिकतम जोता जो इसमें घात अधिकतम कितना है तू है चले उसी तरह एक घाती है या रैखिक बहुपत का अधिकतम मान क्या होगा अगर देखे इस वीडियो में अभी इतना ही रहने देते हैं आवे नेक्स्ट वीडियो में आगे अब फर्मूला बताके उसके बाद सवाल बन रहेंगे आप लोगों से अगर यहाँ वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तक प्लिस चानल को सब्सक्राइब कर लिजे और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अभी के लिए धन्यवाद